नमस्कार, मैं हूं अर्चना, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। वक्त हो गया है हर शहर प्राइम रिपोर्टर का। मुरादाबाद की कुंदरकी विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव के लिए चुनावी रण शुरू हो चुका है। चुनाव के लिए आपको बता दें कि उपचुनाव के लिए कुल 12 प्रत्याशियों ने अपनी किस्मत इस बार अपनाई है। वहीं अगर उपचुनाव में जीत सुनिश्चित करने की बात करें तो जीत सुनिश्चित करने के लिए राजनीतिक दलों ने पूरी ताकत इस बार झोंक दी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के बाद अब एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी चुनाव में अपनी ताकत दिखाएंगे। अब स्टार वॉर होने की पूरी संभावना है। वहीं बीजेपी ने बूथ स्तर पर अपने कार्यकर्ता भी लगा दिए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की भी जनसभाएं होने की संभावना है। साथ ही बता दें कि सपा प्रत्याशी हाजी रिजवान के पक्ष में पार्टी मुखिया अखिलेश यादव खुद इस बार जनसभा करेंगे। इसके बाद एआईएमआईएम के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी, आजाद समाजवादी, बता दें कि आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर भी इस बार अपने अपने प्रत्याशियों के पक्ष में दम भर सकते हैं। देश में लगभग हर साल ठंड की शुरुआत के दिनों में धुंध का असर देखा जाता है। वाराणसी के बीएचयू क्षेत्र में एक्यूआई 160 रिकॉर्ड किया गया। वाराणसी में प्रदूषण का स्तर ऐसे ही बढ़ता रहा तो निश्चित ही लोगों के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इस बार भी तमाम प्रयासों के बावजूद एनसीआर और दिल्ली की जहरीली हवा ने लोगों को परेशानी में डाल दिया है। इसी दौरान दीपावली की रात हुई जमकर आतिशबाजी का भी प्रभाव देखा जा सकता है। तो वहीं राजधानी के तकरीबन 750 किलोमीटर दूर बनारस में भी दीपावली के अगले दिन प्रदूषण के स्तर में बढ़ोतरी देखी जा रही है। वहीं शहर के कई प्रमुख इलाकों के एक्यूआई आंकड़ा 100 के पार पहुंच चुका है। छोटी दीपावली पर्व के बाद से ही जनपद में जमकर आतिशबाजी हुई, जिसके बाद जनपद में न सिर्फ सड़कों पर कूड़ों का ढेर लग गया, बल्कि शहरी क्षेत्र के प्रदूषण स्तर भी बढ़ोतरी में देखे जा सकते हैं। बता दें कि लखनऊ जिला जेल में बंद हत्या आरोपी बंदी शानू उर्फ आकाश आज सुबह गिनती के समय अचेत अवस्था में बैरक में पड़ा मिला। जेल कर्मी आनन फानन में उसे जे-, जिला अस्पताल ले गए। बता दें कि जेल अस्पताल ले गए, वहां मौजूद जेल चिकित्सक ने हालत गंभीर देख बलरामपुर अस्पताल में रेफर कर दिया। बलरामपुर पहुंचे बंदी को मृत घोषित कर दिया गया। मृतक की मां ने मजिस्ट्रेट से जांच कराने की मांग करते हुए पुलिस से शिकायत की है।
जेल प्रशासन का कहना है कि शानू की मौत हार्ट अटैक से हुई। हालाँकि मृतक की मां कलावती का कहना है कि बेटा पूरी तरह से स्वस्थ था। उन्होंने कैंट पुलिस को तहरीर दी है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है और मामले की मजिस्ट्रेट जांच की जाएगी। बता दें कि नीलमथा के इब्राहिमपुर निवासी शानू को हत्या समेत कई अन्य आरोपों में पुलिस ने 30 अगस्त को गिरफ्तार करके जेल भेजा था, जिसके बाद आज गिनती के समय ये मामला सामने आया कि कुछ कैदियों ने जाकर बताया कि शानू अपने बैरक में अचेत पड़ा है। जब पुलिस पुलिसकर्मी वहां मौके पर पहुंचे तो उसकी हालत गंभीर थी, जिसके बाद उसे जेल अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने उसकी हालत को गंभीर देखते हुए बलरामपुर अस्पताल में भर्ती कराया, लेकिन बलरामपुर अस्पताल पहुंचने के बाद डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। बता दें कि लखनऊ में बंद पुलिस कस्टडी में मौतों का सिलसिला लगातार बढ़ता जा रहा है और जिसे लेकर एक सवाल भी खड़े किए जा रहे हैं। तो वहीं पवासा ब्लॉक क्षेत्र के गांव सिहावली स्थित गौशाला में संरक्षित पशु को बीमार पड़ जाने के बाद ट्रैक्टर से बांधकर घसीटने का एक मामला सामने आ गया। हद तो तब हो गई जब इस काम में खुद जिम्मेदार ही लगे हैं। बता दें कि इस मामले में पशु क्रूरता अधिनियम के तहत पुलिस ने ग्राम पंचायत सचिव की तहरीर पर प्रधान ओमवती, प्रधान के पति रूप किशोर, केयरटेकर कालू और ट्रैक्टर चालक नेम सिंह के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई है। अधिकारियों ने इस घटना को संज्ञान तब लिया जब इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा। ग्राम पंचायत सचिव पवन कुमार शर्मा ने पुलिस को बताया कि गांव सिहावली में अस्थायी गौशाला है, इसमें ट्रैक्टर के द्वारा मिट्टी भराव का काम चल रहा था। सूचना मिली कि वहां गौशाला में पशु को ट्रैक्टर और उसमें लगी हैरों से बांधकर खींचा गया। जांच पड़ताल में ग्राम प्रधान, उनके पति, केयरटेकर और ट्रैक्टर चालक की लापरवाही सामने आई, इसलिए चारों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है। जिला प्रशासन और ब्लॉक स्तरीय अधिकारी पशुओं के रखरखाव को लेकर चिंतित नहीं है। इसका अंदाजा सहज ही लगाया जा सकता है, क्योंकि परिसर के नजदीक मृत गौवंश पशु के अंतिम संस्कार के बाद कुत्ते और कौवे उसे नोचते रहते हैं। फिलहाल इस मामले में कार्रवाई के लिए पत्र दिया गया है। कांग्रेस ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर पलटवार करते हुए सात सवाल किए हैं। प्रधानमंत्री ने अपने सवालों के जवाब की उम्मीद भी की है। बता दें कि विपक्षी पार्टी के प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक्स पर सवाल कर कहा कि झूठ, धोखा, दिखावा, लूट और प्रचार, ये भाजपा सरकार का सबसे अच्छा वर्णन करते हैं।
उन्होंने सीधे तौर पर सवाल किया, आपके सौ दिन की योजना का ढोल पीटना एक सस्ता प्रचार था, आप अपने किए गए किसी भी वादे पर खरे नहीं उतरे हैं, जिससे आपके झूठ का पर्दाफाश हुआ। खड़गे ने कहा कि भाजपा में बी का मतलब बेट्रल और जे का मतलब जुमला है। बता दें कि इस तरीके से मल्लिकार्जुन खड़गे ने भाजपा से सीधे तौर पर सात सवाल पूछे हैं। हर शहर प्राइम रिपोर्टर में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहे prime tv.